चलिए स्टूडेंट हम लोग Question no 12 को सॉल्व करते हैं। देखिए Question no 12 में क्या कहा जा रहा है स्टूडेंट, आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए। इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है, एक टाइल की माप 5 सेंटीमीटर उड़े 12 सेंटीमीटर, ठीक है, लिख लीजिए। टाइल की लंबाई, टाइल की लंबाई कितना है, 5 सेंटीमीटर, ठीक है, 5 सेंटीमीटर। और स्टूडेंट टाइल की चौड़ाई क्या है, 12 सेंटीमीटर, लिख लीजिए। टाइल की चौड़ाई बराबर 12 सेंटीमीटर। अब टाइल का क्षेत्रफल भी हम लोग यहीं से निकाल लेते हैं, लगे हाथ लिखा निकाल लीजिए टाइल का क्षेत्रफल। टाइल का क्षेत्रफल भाई, टाइल की लंबाई 5 है, चौड़ाई 12 है, तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, लंबाई गुणे में चौड़ाई। लंबाई कितना है, 5 है, चौड़ाई 12 है, तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, बारह पंचे साठ वर्ग सेंटीमीटर। ठीक स्टूडेंट, चलिए हम लोग आगे देखते हैं। अब आगे देखिए क्या कहा जा रहा है, एक क्षेत्र को पूर्णतया ढकने के लिए, कोई क्षेत्र है जिसको पूर्णतः ढकना है, ऐसी कितनी टाइलों का की आवश्यकता होगी जिसकी ये लंबाई और चौड़ाई क्रमशः ए। तो ए नंबर में देखिए उस क्षेत्र की लंबाई हमें कितना दिया गया है, 144, और चौड़ाई कितना दिया गया है, 100 सेंटीमीटर। लिखिए क्षेत्र की लंबाई बराबर 144 सेंटीमीटर, चौड़ाई क्या हो जाएगी क्षेत्र की, क्षेत्र की चौड़ाई हमें दिया गया देखिए 100 सेंटीमीटर। तो यहाँ से क्षेत्र का ये जो क्षेत्र है हम लोग इस क्षेत्र का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। लिखिए क्षेत्र का क्षेत्रफल, तो क्षेत्र का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, लंबाई गुणे में चौड़ाई, ठीक है, लंबाई गुणे में चौड़ाई। लंबाई कितना है, 144 है, चौड़ाई कितना है, 100 है, ठीक स्टूडेंट। मल्टीप्लाई कर लीजिए, क्या आ जाएगा हमारे पास, 144, दो जीरो लगा दीजिए। तो ए हमारा क्षेत्रफल आ गया स्टूडेंट, क्षेत्र का क्षेत्रफल आ गया है। अब लिखिए आवश्यक टाइलों की संख्या, आवश्यक टाइलों की संख्या। तो स्टूडेंट जो क्षेत्र का क्षेत्रफल है, क्षेत्र के क्षेत्रफल को टाइल के क्षेत्रफल से डिवाइड कर देंगे। लिखिए क्षेत्र का क्षेत्रफल बटे में टाइलों का क्षेत्रफल।
क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना है? चौदह हजार चार सौ। और एक टाइल का क्षेत्रफल कितना है? देखिए सिक्सटी। तो आप सिक्सटी से डिवाइड कर दीजिए, हल करिए, देखिए क्या आ जाएगा। छः से काटिए, छः दूनी बारह, दो चौदह, ये हो जाएगा चौबीस, छः चौके चौबीस, छः शून्य शून्य। तो यहाँ पर स्टूडेंट टाइलों की संख्या क्या आ गई? दो सौ चालीस, ठीक है, दो सौ चालीस टाइल्स। तो हमारी जो टाइलों की संख्या हमारे पास आ गई दो सौ चालीस टाइल्स। लिखिए, अतः दो सौ चालीस टाइलों की आवश्यकता होगी, आवश्यकता होगी। तो स्टूडेंट आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से ये जो हमारा ए नंबर था, हमने इस ए नंबर को सॉल्व कर लिया है। चलिए अब हम लोग इसके बी नंबर पर चलते हैं और देखते हैं बी नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। चलिए हम लोग बी नंबर को सॉल्व कर लेते हैं। अब इसमें देखिए जो क्षेत्र है उसकी लंबाई क्या दिया गया है, सत्तर सेंटीमीटर और छत्तीस सेंटीमीटर, ठीक है, चौड़ाई छत्तीस सेंटीमीटर, इसको लिख लेते हैं। लिखिए लंबाई सत्तर सेंटीमीटर, चौड़ाई छत्तीस सेंटीमीटर, लंबाई सत्तर सेंटीमीटर है, सत्तर सेंटीमीटर है। और स्टूडेंट इसकी चौड़ाई कितनी है, चौड़ाई हमारी छत्तीस है। तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, क्षेत्र का लिखिए, क्षेत्र का क्षेत्रफल लंबाई गुणे में चौड़ाई, तो सत्तर इंटू में आप छत्तीस कर दीजिए, मल्टीप्लाई करिए, सात छंग बयालीस के दो हासिल चार और सात त्रिक इक्कीस, चार कितना हो जाएगा पच्चीस, और यहाँ से आप जीरो लगा दीजिए। तो ये हमारे पास क्षेत्रफल आ गया स्टूडेंट, ठीक है। लेकिन आवश्यक टाइलों की संख्या, आवश्यक टाइलों की संख्या, तो स्टूडेंट आवश्यक टाइलों की संख्या क्या हो जाएगी आप बताइए। देखिए फर्श जो हमारा क्षेत्र है उस क्षेत्र का क्षेत्रफल, क्षेत्र का क्षेत्रफल को भाग दे देंगे टाइलों के क्षेत्रफल से, ठीक है, क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना है? चौदह हजार चार सौ। स्टूडेंट यहाँ पर देखिए पच्चीस सौ बीस है, पच्चीस सौ बीस। यहाँ पर देखिए ना हमने क्षेत्र का क्षेत्रफल निकाला, क्या है? पच्चीस सौ बीस। और यहाँ पर टाइल का क्षेत्रफल कितना है? सिक्सटी है। काट दीजिए, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा। छः से दो सौ बावन आप काटिए, देखिए कितना आएगा। छः चौक चौबीस, एक पच्चीस, ये हो गया बारह, छः दूनी बारह। तो स्टूडेंट कितने टाइलों की आवश्यकता होगी? बयालीस टाइल्स, ठीक है, बयालीस टाइल्स। तो स्टूडेंट यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो my dear student इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये जो हमारा Question नंबर ट्वेल्व था, हमने इसके सवालों को सॉल्व कर लिया है। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.